हेलो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। Welcome back to my YouTube channel. तो चलिए फ्रेंड्स, आज आप लोगों के साथ शेयर करते हैं फ्रेंच फ्राइज़। देखिए फ्रेंड्स, ये मैं बड़ा बड़ा आलू है, उसको मैं छील के इस तरह कट कर ली हूँ। कट करने के बाद उसको पंद्रह बीस मिनट के लिए नमक में डाल के मैं छोड़ दी थी ताकि ये काला काला ना पड़े। अब इसके बाद ये मैं तौलिए पे सुखा ले रही हूँ। देखिए दस मिनट के लिए इसको भी मैं अच्छे से खूब पोंछ पोंछ के सुखा लूँगी। देखिए टॉवल छोटा था ना, तो फिर मैं ये टी शर्ट पे फैलाई हूँ, कॉटन का टी शर्ट है। इसको अच्छे से फैलाने के, सुखाने के बाद ये कलछी वाले चम्मच से मैं डेढ़ चम्मच अरारोट ले ले रही हूँ। इसी में डाल दे रही हूँ मरीच पाउडर, काला नमक डाल के मिक्स कर ले रही हूँ। इसी के बाद इसमें जो है आलू कटा हुआ उसको मैं डाल दूँगी, डाल के मिक्स कर लूँगी। और इसको उधर मैं तेल रख दी हूँ लाल होने के लिए। गैस पे तेल रख दीजिए, लाल होता रहे तब इसको मिक्स करिए, नहीं तो नमक जो डाले हैं तो पानी छोड़ देगा तो चिपचिपा हो जाएगा। तो ये इधर मेरा तेल देखिए मैं चेक कर ली हूँ, इस तरीके से कोट करिए। फिर इसके बाद मैं डाल दे रही हूँ। देखिए इसको मैं पहले हाफ फ्राई करूँगी फ्रेंड्स, उसके बाद तो फिर निकालूंगी ये वाला, फिर दूसरे को फ्राई करूँगी, तब तक ये ठंडा हो जाएगा तो फिर दोबारा मैं फ्राई करूँगी, तब जाके तो फिर परफेक्ट कुरकुरा होगा। हाँ फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को याद दिला दे रही हूँ, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करिए प्लीज़। आपके एक लाइक से मेरी बहुत हौसला बढ़ती है। यदि मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दिया करिए फ्रेंड्स। लाइक फ्री होता है, देखते वीडियो यदि आप देख रहे हैं उसके लिए thank you. Friends देखिए ये मेरे पास जो दूसरा पड़ा हुआ था ना, उसको भी मैं इसी में डाल के इस तरह कोट कर ले रही हूँ। इसमें थोड़ा सा कलर फूड फूड कलर डाल दी हूँ, सॉरी फुल फूड कलर डाल दी हूँ, तो थोड़ा सा ये कलर अलग हो गया है। इसको भी मैं इसी में डाल के फ्राई कर ले रही हूँ। तब तक वो पहले वाला ठंडा हो रहा है। देखिए ये इस तरह इधर जो है पहले वाला निकाली थी, ये ठंडा हो रहा है। तब तक जब तक वो होगा तब तक ये ठंडा हो जाएगा, फिर इसको करूँगी वो ठंडा हो जाएगा। इसी तरह बारी बारी मैं करी हूँ। अब बहुत ही अच्छा और टेस्टी crispy हुआ है फ्रेंड्स। इस तरह बनाइए आप लोग, बहुत ही अच्छा बनता है, बच्चों को खूब पसंद आता है, बड़े बच्चे सभी खाएं। इसको आप ग्रीन चटनी के साथ खाएं, टोमेटो केचप के साथ खाएं। मैं मैं तो इमली की चटनी बना रखी थी, उसी से मैं सर्व की हूँ। फ्रेंड्स देखिए पहले वाले को फिर से मैं फ्राई कर दे रही हूँ। यदि आपके पास अरारोट ना हो तो चावल का आटा पीस के कर लीजिए कोट उस पर।
देखिए फ्रेंड्स, ये दोबारा भी मैं फ्राई कर ली हूँ। न्यू फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन मेरे वीडियो का तुरंत आपके पास पहुँचे। देखिए फ्रेंड्स, पहले वाले को फिर मैं करके निकाल ली हूँ, दूसरे वाले को कर रही हूँ। इसी में मैं डाल दे रही हूँ। ये रहा चाट मसाला, मिर्चा पाउडर, काला नमक, इसी में डाल डाल के मैं मिक्स कर ले रही हूँ। बहुत ही चटपटा और कुरकुरा हुआ था फ्रेंड्स। ऐसे मिलाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। और जो वो बता रही थी ना कि एक में फूड कलर मिलाई थी, वो जो फूड कलर वाला है उसमें भी मैं वही सब मिला ले रही हूँ। चाट मसाला, लाल मिर्च पाउडर, उसके बाद नमक मिला के सब देखिए मिक्स कर दे रही हूँ। गरम गरम पे मिलाएंगे तो उस पर कोट हो जाएगा और बहुत ही टेस्टी लगेगा फ्रेंड्स। लीजिए फ्रेंड्स, आप लोग भी टेस्ट करिए। यदि मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। यदि मेरा वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट में ज़रूर बताइए फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसा लगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।